नमस्कार, स्वागत है आपका प्राइम टीवी के प्रोग्राम Health Mantra में, जिसमें हर बार हम एक नए टॉपिक पर बात करते हैं, जिसमें हम medical से रिलेटेड कई डिजीजेस के बारे में बात करते हैं, जिससे रिलेटेड हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर्स हमेशा मौजूद रहते हैं। आज ऐसे ही आज हम लोग Thyroid पे बात करने वाले हैं, जिसके लिए डॉक्टर Arun Pandey endocrinologist हमारे साथ पर हैं, जिनसे आज Thyroid पर हम बात करने वाले हैं और क्या है Thyroid के बारे में, आइए सीधे बात करते हैं डॉक्टर Arun Pandey जी से। सर, आपका हमारे प्राइम टीवी के शो Health Mantra में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
Sir, हम लोग देखिए ये प्रोग्राम हम लोगों ने एक्चुअली इसलिए रखा है क्योंकि बहुत लोगों को बीमारियों के बारे में, हर बीमारी के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होती है, पर डीपली जानकारी ना होने की वजह से कुछ ना कुछ मिसअंडरस्टैंड, मतलब काफ़ी चीज़ें मिस हो जाती हैं। तो हम हर बार ऐसा कोई टॉपिक लेते हैं कि जिससे लोगों को उसकी बेहतर जानकारी हो पाए। तो ऐसे ही आज हम Thyroid पे बात करने वाले हैं, जिससे हम जानना चाहेंगे कि आपसे कि Thyroid में बेसिकली क्या चीज़ होती है, क्या कारण होते हैं। तो आप सबसे पहले हमारे ऑडियंस को ये बताएँ कि Thyroid होता क्या है।
Thyroid एक तितलीनुमा ग्रंथि है जो कि हमारे गले में होती है। अक्सर जो है वो हमारे जो वॉइस बॉक्स है उससे जस्ट नीचे और आगे होता है। सो Thyroid एक तितलीनुमा ग्रंथि है जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, हमारे शरीर के गले वाले हिस्से में रहता है।
अगर डॉक्टर इनके कारणों पे बात करते हैं तो क्या कारण होते हैं Thyroid होने के?
Thyroid के बहुत सारे कारण होते हैं। मुख्यतः ऑटोइम्यूनिटी, किसी कारण हमारे शरीर की इम्यूनिटी हमसे ही लड़ने लगती है, इसे हम ऑटोइम्यूनिटी करते हैं। इम्यूनिटी सबको पता ही होगा, इम्यूनिटी यानी कि हमारी रोग प्रतिकारक शक्ति जो हम हमको बीमारियों से लड़ने में मदद करती है। अगर यह किसी कारण से हमारे बॉडी के सेल्स को पहचानना गड़बड़ कर देती, पहचानने में गड़बड़ करती, उसको फौरन समझने लगती, जब उसमें उसका इन्वॉल्वमेंट होता है, उस ग्लैंड को जाके डिस्ट्रॉय कर देता है कई बार ऑटोइम्यूनिटी, तो इसके कारण जो है Thyroid की बीमारी होती है। मुख्यतः autoimmunity is the most common cause of thyroid disease.
अच्छा डॉक्टर, कुछ लोग आ, कुछ अन्य कारण भी बताते हैं, कुछ और रीजंस भी होते हैं इसके Thyroid होने के?
बहुत सारे कारण और भी हो सकते हैं, जैसे कि आयोडीन डेफिशिएंसी, जो कि पहले बहुत कॉमन था, अब जब से आयोडाइज सॉल्ट आने लगा तो आयोडीन डेफिशिएंसी से Thyroid की बीमारी बहुत कम हो गई है। दूसरा जो है कंजेनाइटल भी हो सकता है, किसी कारण से जेनेटिकली जो है हमारा Thyroid ठीक से डेवलप, डेवलप नहीं हुआ, या कभी-कभी जो है हमने हाइपरथायरॉयडिज्म का ट्रीटमेंट किया है, रेडियो आयोडीन दवाई दिया गया, उसके बाद hypothyroidism हो सकता है। सो, यह कुछ और कारण है, पर मोस्ट कॉमन अगर हम देखेंगे तो ऑटोइम्यूनिटी है, उसके बाद यह सब कारण आते हैं।
डॉक्टर, आपने कारण के बारे में बताया, लेकिन कई लोग उसके लक्षण नहीं पहचान पाते हैं कि ऐसा होता है कि अगर जैसे हमें समय रहते अगर उसके लक्षण का पता चल जाए तो वो कौन-कौन से लक्षण देखे जा सकते हैं जिसकी वजह से आदमी खुद सेल्फ ये चीज़ जज कर पाए कि हमें थायराइड होने के ये लक्षण हैं, तो हम एक बार डॉक्टर से टाइमली चेकअप करा लें।
थायराइड में जो है बहुत सारे नॉन स्पेसिफिक symptoms कई बार होते हैं। नॉन स्पेसिफिक symptoms मतलब वीकनेस लग रहा है, कहीं पे सूजन लग रही है, पर मोस्ट स्पेसिफिक अगर हम बोले, बहुत स्पेसिफिक अगर है, किसी को ठंड अधिक लग रहा है, बुखार नहीं है फिर भी ठंड अधिक लग रहा है, तो यह लक्षण बहुत स्पेसिफिक है थायराइड बीमारी की। इसके अलावा सूजन होना, वजन का बढ़ना, जो है महिलाओं में माहवारी का अनियंत्रित होना, ऐसे सब कारणों से जो ये सारे लक्षण हैं जिसके कारण हम थायराइड की बीमारी को पकड़ सकते हैं। अगर ऐसा कुछ लक्षण हो तो अपने डॉक्टर से मिलकर थायराइड की जांच करवाए, ज़्यादा अच्छा होगा।
और डॉक्टर ये है कि आपसे अगर जैसे इनका पता लगाने के लिए जैसे पेशेंट आपके पास जाता है तो आप मुख्य तौर पर कौन-कौन से टेस्ट उनको सजेस्ट करते हैं कि थायराइड का पता लगाने के लिए कौन-कौन से टेस्ट बेसिकली बताए जाते हैं कि आप जाएं और वहां पे लैब में ये टेस्ट कराएं जिससे आपके थायराइड के बारे में पता चलेगा?
वैसे तो बहुत सारे टेस्ट होते हैं थायराइड की बीमारी में, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक टेस्ट हम लोगों पर, अगर एक टेस्ट, सिंगल टेस्ट हम लोग बोले जिससे हम लोग 90-95% बीमारी पकड़ सकते हैं, तो यह है टीएसएच। टीएसएच से हम लोग बहुत सारी बीमारियां पकड़ सकते हैं, पर और भी बहुत सारे टेस्ट है। कभी-कभी हम टी फोर, टी थ्री और कभी-कभी एंटीबॉडीज़ और कुछ कुछ टेस्ट करते हैं, पर फॉर और practical purpose initial screening test जो है टीएसएच होता है।
जी, और अगर हम एक, एक थायराइड नॉर्मल की बात करते हैं तो कितना थायराइड जो है वो नॉर्मल कहलाता है?
सो, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग हो सकता है और साथ में एज के साथ अलग-अलग टीएसएच रेंज हो सकता है। तो यूजुअली बर्थ के अराउंड 20 के ऊपर आए तो गड़बड़ है, पर जो अगर हम नॉर्मल आदमियों की बात करें अडल्ट्स में अराउंड 0.5 से लेके 5, पर अलग-अलग लैब्स में अलग-अलग मेथड से अलग-अलग जगह पे यह रेंज डिफरेंट हो सकता है। कुछ जगहों पे ये रेंज 0.5 से लेके 4.2 हो सकता है, कुछ जगह पे 0.5 से लेके 5.5 हो सकता है। तो अलग-अलग जगह पे अलग होता है। It is better to see the reference range of the lab. Lab labs जो है लोकल पेशेंट की स्टडी करके वो लोग रेफरेंस रेंज बनाते हैं एंड उस रेफरेंस रेंज को देखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
डॉक्टर, आप अभी एक बात कर रहे थे T one, T three, T two, टी एस एच, ये जो आपने बताया इसका क्या मतलब होता है? क्या ये थायराइड की स्टेजेस हैं या क्या है ये?
टी एस एच जो एक मैंने मुख्य टेस्ट बताया, इसके अलावा जो है टेस्ट जो होता है टी फोर और टी थ्री, टी वन और टी टू जो है टेस्ट ये नहीं किए जाते हैं। टी फोर जो है मेन hormone है जो हमारे थायराइड ग्लैंड में तैयार होता है। टी एस एच हमारे पिट्यूटरी से सिक्रेट होता है। पिट्यूटरी टी एस एच के माध्यम से थायराइड को कंट्रोल करता है। Thyroid T four hormone secrete करता है। टी फोर hormone जो है टी थ्री में कन्वर्ट होता है। तो टी फोर एक प्रो hormone जैसा है जो कन्वर्ट होकर टी थ्री में कन्वर्ट हो जाता है, विच इज़ बायोलॉजिकली एक्टिव. तो पूरा बॉडी का जो मैकेनिज्म है वो जो है टी थ्री के थ्रू होता है एक्शन, पर T four is the pro hormone. तो हम लोग practically T S H, T four और टी थ्री ये टेस्ट करते हैं। और टी एस एच हमारे पिट्यूटरी में तैयार होता है जो जाके थायराइड का रेगुलेशन करता है। टी फोर थायराइड hormone से तैयार होता है, टी थ्री भी तैयार होता है थोड़े अमाउंट में, पर पेरिफेरली हमारे थायराइड ग्लैंड से दूर टी फोर जो है टी थ्री में कन्वर्ट होकर उसका मेन एक्शन होता है थायराइड का।
आपने अभी थायराइड hormone के बारे में बता रहे हैं, उसके बारे में भी बताया और उसके बारे में भी बताएँ कि किस तरीके से ये काम करता है।
सो थायराइड hormone जो है इंटरलिंक्ड है हमारे पिट्यूटरी जो कह, जिसको हम कहते हैं मास्टर ग्लैंड, वो जो है टी एस एच तैयार करता है। टी एस एच जाके थायराइड ग्लैंड को बोलता है कि थायराइड hormone तैयार करिए, तो जो कि टी फोर तैयार करता है, टी फोर और टी थ्री। टी फोर जो है हमारे कैसे काम करता है, टी फोर और टी थ्री हमारे बॉडी के मेटाबॉलिज्म के लिए बहुत ज़रूरी है, हमारे बॉडी के थर्मो रेगुलेशन यानी हमारे बॉडी के टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो मुख्यतः जो है दो मेन मैकेनिज्म है, एक तो जो है हमारे मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है, सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है हमारे थर्मो रेगुलेशन को कंट्रोल करता है थायराइड hormone, यानी कि हमारे बॉडी के टेम्परेचर्स मैनेजमेंट को।
बाकी आप ये है कि थायराइड कई, जैसे हर बीमारी में कई टाइप्स होते हैं कि अलग-अलग टाइप से बीमारियां होती हैं, तो किसी को कोई प्रॉब्लम होता है, सेम ही होता है। तो जैसे कैंसर के भी हम बात करते हैं तो अलग-अलग तरीके के कैंसर होता है, क्या थायराइड में भी प्रकार होते हैं और कितने प्रकार का थायराइड होता है?
इस थायराइड मुख्यतः हम लोग तीन प्रकार बोलेंगे। एक जो है hypothyroidism, जिसमें किसी कारण से हमारा थायराइड hormone कम तैयार हो रहा है। देन हाइपरथायरॉयडिज्म, जहाँ पे थायराइड hormone ज़्यादा तैयार हो रहा है। थर्ड जो है गोइटर, या हमारे थायराइड में गांठ हो जाता है। तो मुख्यतः ये तीन प्रकार हैं। मोस्ट कॉमन है जो वो है hypothyroidism, जहाँ पे थायराइड hormone किसी कारण से कम तैयार हो रहा है। हाइपरथायरॉयडिज्म, जहाँ पे थायराइड hormone ज़्यादा तैयार हो रहा है। थर्ड जो है थायराइड में कुछ गांठें होना, नोड्यूल्स होना। तो ये तीन प्रकार के मेन थायराइड के डिजीजेस होते हैं।
जी, आपने जिन तीन थायराइड्स के बारे में बात की है तो उन तीनों थायराइड्स में क्या डिफरेंस होता है बेसिकली, मतलब उसमें क्या सबके जो आपने लक्षण पे बात की तो सबके लक्षण इन तीनों में सेम होते हैं या तीनों के लक्षण अलग-अलग होते हैं?
तीनों के लक्षण अलग-अलग होते हैं, जैसे hypothyroidism जैसे कि हम और हाइपरथायरॉयडिज्म, ये दोनों विपरीत वाले हैं। hypothyroidism में वेट गेन होता है, हाइपरथायरॉयडिज्म में वेट लॉस होता है। hypothyroidism में यूजुअली सूजन होती है, इसमें सूजन नहीं होता है। hypothyroidism में कॉन्स्टिपेशन होता है, हाइपरथायरॉयडिज्म में यूजुअली फ्रीक्वेंसी ऑफ स्टूल होता है, लैट्रिन बार-बार जाना पड़ता है। हाइपरथायरो-, hypothyroidism में जो है, जो है हमारी हार्ट रेट थोड़ी धीमी होती है, यहाँ पे हार्ट रेट बहुत ज़्यादा महसूस होती है। यहाँ पे वेट गेन हो रहा है hypothyroidism में, हाइपरथायरॉयडिज्म में वेट लॉस हो रहा है। सो ये हो गया hypothyroidism और हाइपरथायरॉयडिज्म दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में एक तरह से है। अब तीसरा इंपॉर्टेंट चीज़ है गॉइटर। गॉइटर में यूजुअली जो है टाइप ये है कि जहाँ पे नोड्यूल्स हमारे गले में यूजुअली सूजन मिलता है। रेयरली बहुत बड़ा जब हो जाए तो हमारे आवाज़ में बदलाव हो सकता है, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है या खाने खाने में दिक्कत हो सकती है। तो यह, ये है कॉमन इन तीनों टाइप्स के thyroid डिजीज़ के लक्षण।
डॉक्टर ये भी बोलते हैं कि thyroid बेसिकली लेडीज़ में, महिलाओं में ज़्यादा देखने को मिलता है, ऐसा क्यों होता है, क्या कारण है कि महिलाओं में thyroid की समस्या ज़्यादा देखने के लिए मिलती है?
एग्जैक्ट uh, इसका टू पिन पॉइंट कारण पता नहीं है लोगों को। कुछ कुछ चीज़ें प्रपोज करते हैं कि जैसे ये, ये तो डेफिनेटली है कि हाँ hypothyroidism जो है महिलाओं में ज़्यादा कॉमन है एंड thyroid की बीमारी इन जनरल कई बार महिलाओं में ज़्यादा कॉमन है, पर इट पर कई सारे ऑटो इम्यून बीमारियाँ महिलाओं में ज़्यादा होती हैं। सो एक है कि ऑटो इम्यूनिटी से इसका लिंक है, इसकी वजह से महिलाओं में ज़्यादा होता है। कुछ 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 और थियरीज है, पर जैसे कि और, और ऑटो इम्यून बीमारियाँ जो है महिलाओं में ज़्यादा कॉमन होता है, इसलिए thyroid जो कि एक ऑटो इम्यून बीमारी होता है अक्सर, तो इसलिए यह मोस्ट कॉमनली महिलाओं में होता है।
और अगर हम लोगों को सजेस्ट करना चाहें कि डॉक्टर को किस टाइम पे दिखाना चाहिए तो कौन सा समय सही रहता है जिस समय हम डॉक्टर को दिखाएं, और अगर टाइमली हमने डॉक्टर से कंसर्न नहीं किया तो और कौन कौन सी बीमारियां उससे क्रिएट हो सकती हैं या कुछ और बड़ी समस्या सामने आ सकती है?
तो इस thyroid की बीमारी का खुद से इलाज करना वुड नॉट बी वाइज, यह अच्छा नहीं होगा। Thyroid की बीमारी का अगर लक्षण लग रहा है तो डॉक्टर से मिले, जांच कराएँ और जांच के बाद इलाज करवाएँ, ज़्यादा अच्छा रहेगा। और जो है एक रूटीन फॉलोअप में रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई बार जो है अगर हम अच्छे से इलाज नहीं करते हैं तो hypothyroidism वाले मरीज़ों में जो है हार्ट की दिक्कत होने का डर, अगर कभी गलती से उन्होंने दवाई छोड़ दिया तो एक मिक्सेडोमा कोमा नाम का सीरियस बीमारी था, उसमें जाने का डर रहता है। तो अगर हम hypothyroidism का ठीक से इलाज नहीं किए तो हार्ट डिजीजेस, अगर दवाई स्टॉप कर दे तो मिक्सिटोकोमा, मिक्सिडेमा कोमा जो एक सीरियस कंडीशन हो सकता है, जिसमें कई बार मोर्टेलिटी 40% तक पहुँच सकती है। तो बेहतर है कि अच्छा यह अच्छा स्ट्रैटेजी होगा या अच्छा रूल होगा या अच्छा तरीका होगा कि अपने डॉक्टर से संपर्क में रहें और thyroid का इलाज कराते रहें।
जी, आपने अभी डॉक्टर एक बीमारी का नाम लिया कि अगर टाइमली हमने इस नहीं दिखाया तो वो क्या चीज़ रहता है, वो भी thyroid से रिलेटेड है या, या कुछ और अदर?
ये, ये मतलब ये है, ये भी thyroid से रिलेटेड है। ये may be extreme form of hypothyroidism है, जहाँ पे thyroid hormone बहुत समय से नहीं बन रहा है, इसके वजह से सूजन हो जाता है और बेहोशी हो जाती है और टेम्परेचर बहुत, जैसे कि मैंने बोला था टेम्परेचर रेगुलेशन में काम होता है, यूजुअली हाइपोथर्मिया हो जाता है। एंड ऐसे पेशेंट thank God पहले से बहुत कम आते हैं आप, पर, पर जब भी आते हैं तो बहुत मुश्किल होता है उनको मैनेज करना, क्योंकि बहुत सारी दवाइयाँ जो है, हाँ, may be injectable form of जो थायरॉक्सिन, बहुत सारी चीज़ ईजिली अवेलेबल नहीं होती है कई बार, तो उनका इलाज करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मतलब एज अ डॉक्टर हम लोग ये चाहते हैं कि इस स्टेज में एटलीस्ट पेशेंट ना आए, जहाँ पे हमको बहुत मेहनत करते करने के बावजूद भी कई बार बचाना मुश्किल हो जाता है।
डॉक्टर, आप कई बार आ, क्योंकि आप काफ़ी समय से thyroid से रिलेटेड पेशेंट्स देख रहे हैं, तो मुख्यतः मतलब किस एज ग्रुप में ज़्यादा ये thyroid देखने के लिए मिलता है? क्या आ, कोई पर्टिकुलर एज होती है कि इस एज से ये thyroid शुरू होता है या कोई भी एज में शुरू हो जाता है, जैसे कि बच्चों में भी आपको thyroid देखने के मिलता है, तो किस एज से बेसिकली ज़्यादा स्टार्ट होता है ये thyroid की प्रॉब्लम?
इस क्वेश्चन को मैं इस तरह से लूँ, कब हमको thyroid का टेस्ट रूटीनली करना चाहिए, जो है अगर हमें लक्षण नहीं है तो भी, तो जो है अगर 35 के ऊपर है हम तो एक बार thyroid का जांच करा लेना चाहिए। अगर thyroid का रिपोर्ट एकदम ठीक आता है तो हर 3 साल में फिर thyroid की जांच कराएं, पहला चीज़। दूसरा चीज़, जब बर्थ होता है, बर्थ के समय भी thyroid का जांच कर लेना चाहिए, क्योंकि उस, उस समय मतलब 2000 में से एक बच्चों को कंजेनाइटल hypothyroidism होने का डर होता है। एंड ये एक treatable form of mental retardation है। अगर हम इसको डायग्नोज टाइम से नहीं करते हैं और ट्रीटमेंट नहीं देते हैं तो बच्चे में परमानेंट जो है मेंटल रिटार्डेशन होता है, जो बहुत ही मतलब मे बी समटाइम्स बहुत डिफिकल्ट टू सी हो जाता है, and it is very easily treatable cause of mental retardation. तो अगर मतलब अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं इन जनरल गाइडलाइंस इसको बनाना तो मुश्किल है, इट्स ये जो है क्योंकि हमारी आबादी बहुत है और बहुत सारा फाइनेंशियल एस्पेक्ट देख के जो है कुछ गाइडलाइन बनाया जाता है, तो हम, हम इसको जो है health मिनिस्ट्री को छोड़ देते हैं कि whether they should make it a guideline, पर डेफिनेटली अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं तो एट बर्थ जो भी अ, अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो टीएसएच वाला जांच करें, अगर गड़बड़ है तो इसका इलाज करते हैं तो बहुत बार बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। एंड बहुत सिंपल सी दवाई है, एक दो रुपये का एक दिन का इलाज होता है एंड बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। अगर नहीं देते हैं तो नुकसान बहुत ज़्यादा होता है।
जी डॉक्टर, ये जैसे आप अभी बता रहे हैं बर्थ में भी आपको टेस्ट कराना है, अगर पेरेंट्स में थायराइड की प्रॉब्लम है, अगर मदर फादर में से किसी को भी है तो बेबी को भी हो सकता है, ये जेनरिक होता है?
यूजुअली कंजेनाइटल hypothyroidism जेनेटिक होता है, पर जो ऑटोइम्यून जो कॉमनली हम देखते हैं वो जेनेटिक नहीं होता है। तो ऐसा नहीं कि ज़रूरी है कि अगर पेरेंट्स में है बच्चों में हो जाएगा। जैसे कुछ बीमारी में यहाँ होता है कि जहाँ पे यह बीमारी है तो बच्चों में होने का रिस्क ज़्यादा है, इसके साथ हम लोग ऐसा नहीं कर कह सकते। हाँ, पर डेफिनेटली एक रिस्क फैक्टर है, अगर फैमिली हिस्ट्री है अगर थायराइड डिजीज़ का तो रिस्क थोड़ा ज़्यादा रहेगा, पर इट इज़ नॉट हंड्रेड परसेंट। सबको ऐसा नहीं होगा कि पेरेंट्स को होगा तो बच्चों को होगा ही होगा, इट इज़ नॉट सो.
और हम इनके ट्रीटमेंट पे बात करते हैं तो क्या इनका बेसिकली ट्रीटमेंट रहता है थायराइड का?
Thyroid की बीमारी में अक्सर हम लोग थायराइड की दवाई एक होती है लेवोथायरॉक्सिन, यह इसके इलाज के लिए देते हैं। और जो है एक कुछ इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस में बोलने जा रहा हूँ, अगर इसको फॉलो करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है, आपका थायराइड बहुत अच्छा कंट्रोल रहेगा। थायराइड की गोली हमेशा खाली पेट खाए, उसको खाने के आधे घंटे बाद तक कुछ न खाए, चाय, कॉफ़ी, दूध, लस्सी, छाछ कुछ भी ना लें, क्लियर वाटर ले सकते हैं। अगर किसी दिन हम भूल जाए तो उस दिन बाद में भी गोली ले सकते हैं, पर उसको लेने के एक घंटे पहले, एक घंटे बाद कुछ खाए पिए ना। अगर अगले दिन आए तो अगले दिन डबल डोज ले ले, तीसरे दिन अगर याद आए तो ट्रिपल डोज ले ले, पर इससे ज़्यादा ना भूलने की कोशिश करें। कुछ कॉमन मिस्टेक्स लोग क्या करते हैं, गोली को गीले हाथ से छू ले, ब्रश किए गीले हाथ से छू लिए, तो ये बहुत छोटा सा मॉलिक्यूल होता है तो मॉइस्चर सेंसिटिव होता है, और इसको खिड़की के पास रखें, जिस समय रखे उस समय तो सूरज की रोशनी नहीं आती, जैसे दिन ढलता है सूरज अपनी दिशा बदलता है तो उस पर सूरज की रोशनी शीशे पे पड़ने लगती है, तो उस केस में वो अबनॉर्मल हो सकता है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर किसी को थायराइड की बीमारी है और जब भी महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसमें जो है थायराइड की जांच जल्दी करके अपने डॉक्टर से मिले, क्योंकि अक्सर प्रेगनेंसी के दरमियान थायराइड की दवाई की ज़रूरत बढ़ जाती है। अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो बच्चे में मतिमंदता होने का डर रहता है, और इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि जैसे ही आपको थायराइड की बीमारी है और प्रेगनेंसी कंफर्म होता है अपने डॉक्टर से मिले और जो है थायराइड की जांच करके डोज एडजस्टमेंट करें।
जी डॉक्टर, आपने वैसे ये बहुत अच्छी चीज़ बताई है कि अगर आपका हाथ गीला है तो उससे आप टैबलेट ना छुएं तो वो भी हार्मफुल रहता है। इनका मतलब ये है कि खाली पेट ही खानी चाहिए। और बाकी जो आपने एक बहुत अच्छा कि खिड़की के पास आपको रखना चाहिए और सन मतलब सन रेज से बचाना है, बचाना है।
खिड़की के पास नहीं रखना, बचाना है।
तो ये क्योंकि ये बहुत बारीक एक रीज़न है, लोगों को इस बारे में जानकारी नहीं होती और आपने ये बताया तो बहुत अच्छी एक लोगों को इससे जानकारी मिली होगी। बाकी सर ये है कि Thyroid में क्या कभी ऑपरेशन की नौबत आती है?
अगर जो है गॉइटर वाला है जहाँ पे नोड्यूल्स है और वो नोड्यूल्स की साइज़ बहुत ज़्यादा है, चार सेंटीमीटर से ज़्यादा है, या उसमें हम लोगों ने एफ एन ए सी जांच किया और उसमें पाया कि वह गड़बड़ गांठ है, तो उसमें surgery की ज़रूरत पड़ती है। यूज hypothyroidism में तो surgery की ज़रूरत नहीं पड़ती है, पर हाइपरथायरॉयडिज्म में रेयरली surgery की ज़रूरत पड़ती है, जहाँ पे जैसे अगर जो कॉमन medical थेरेपी उसके लिए कॉन्ट्राइंडिकेशन है या रेडियो आयोडीन नहीं दे पा रहे हैं, ये सब जो कॉमनली अवेलेबल मेडिकेशन है इसको नहीं दे पा रहे हैं, प्रेगनेंसी में कई बार अगर जो हो रहा है या फिर उसका साइज़ बहुत ज़्यादा है या कुछ कंडीशन है जहाँ पे हमको surgery की ज़रूरत पड़ती है hypothyroidism में। अदरवाइज यूजली जो है गॉइटर या नोड्यूल्स में surgery के लिए कॉमन ज़रूरत पड़ती है। Most of the time hypothyroidism और हाइपरथायरॉयडिज्म medicine से ट्रीटेबल होता है।
बाकी अगर आप Thyroid अगर बहुत हद से ज़्यादा बढ़ जाता है तब क्या चीज़ें क्रिएट हो सकती हैं? बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है तो क्या उसमें ये ऐसा भी होता है कि कि आपकी जान जाने का खतरा हो सकता है या ऐसा कोई चीज़ क्रिएट होता है क्या?
जैसे hypothyroidism में तो हमने डिस्कस किया पहले कि जो है वह अगर बहुत ख़राब हो जाए तो मिक्सेडमा कोमा नाम का दिक्कत हो जाता है, जहाँ पे बहुत दिक्कत है। और इसी तरह से उल्टा हाइपरथायरॉयडिज्म में भी अगर बहुत Thyroid hormone बढ़ गया है तो उसको हम लोग थायराइड स्टॉर्म कहते हैं। थायराइड स्टॉर्म में जैसे जो लक्षण पहले था वैसे उसका उल्टा लक्षण इसमें इसमें टेम्परेचर बहुत बढ़ा रहता है और जो है इसमें भी लोग कोमा में जा सकते हैं और यह भी बहुत सीरियस कंडीशन होता है जिसको संभालना कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है। सो hypothyroidism का सीवियर फॉर्म मिक्सेडोमा कोमा है, जो भी जिसमें भी काफ़ी मोर्टेलिटी होती है, और हाइपरथायरॉयडिज्म का सीवियर फॉर्म थायराइड स्टॉर्म है और इसका भी इलाज बड़ा मुश्किल होता है। अगर इस कंडीशन में नहीं आए तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसका इलाज करना बहुत कभी कई बार मुश्किल हो जाता है।
और सर ये है कि जैसे बड़े बुज़ुर्ग लोग होते हैं तो कई बार घरेलू एक नुस्खे कुछ उपाय वगैरह भी बताते हैं कि अगर इनिशियल स्टेजेस पे है तो आप अगर ये चीज़ें करेंगे तो आप बच सकते हैं। तो क्या कौन-कौन से वो घरेलू उपाय हैं और कितने कारगर रहते हैं वो उपाय?
अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे घरेलू उपाय पे कुछ कुछ स्टडीज़ हुआ है, पर नन हैज़ कम कि ये ये कि गाइडलाइंस लेवल पे आ जाए कि हाँ ये करे तो जिससे हाँ गाइडलाइंस में हम लोग कह सकते हैं ये करने से Thyroid की बीमारी होने का डर ना नहीं कम हो जाता है। तो बहुत ज़्यादा घरेलू नुस्खे ने इस बीमारी में ये है कि better to diagnose it early, treat it properly और कॉम्प्लिकेशन से बचे।
और ये जो आपने जितने भी ट्रीटमेंट बताए हैं कि medicine के थ्रू या थेरेपी के थ्रू या व्हाटएवर जो भी ऑपरेशन के थ्रू जो भी है हमने आपने बताए हैं, क्या उनके बाद थायराइड परमानेंटली ख़त्म हो जाता है या दोबारा से फिर क्रिएट होने के चांसेस रहते हैं?
तो यूजुअली जैसे मैंने बोला था hypothyroidism में ऑटोइम्यूनिटी से हमारा ग्लैंड डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो है इट इज़ परमानेंट, मतलब जो है उसका इलाज कंटिन्यूसली लाइफ लॉन्ग चलता है। पर मैं बोलूँगा कुछ मैं बताना चाहूँगा जो आज से मे बी डेढ़ सौ साल पहले, दो सौ साल पहले जिनको भी थायराइड की बीमारी होती थी वो सब ख़त्म हो जाते थे hypothyroidism वाले, क्योंकि उसका बहुत अच्छे से इलाज उपलब्ध नहीं था। पहली बार जो जिस व्यक्ति का इलाज हुआ था उसको कई सारे शेप की भेड़ की थायराइड ग्लैंड को खाना पड़ा था, तब जाके जो है उसका थायराइड नॉर्मल हुआ था। And it was it it is problem, it is not easy. पर अब जो है बहुत छोटी सी गोली है, खाली पेट लेना है, रोज़ अगर खाते रहे तो एकदम नॉर्मल लाइफ रहती है। तो hypothyroidism में usually treatment is life long, hyperthyroidism में और गोइटर में इट मतलब उसमें वो ठीक हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि उसमें इलाज लाइफ लॉन्ग हो।
डॉक्टर, कई बार ऐसा होता है कि लोग जैसे अ, मेरे को थायराइड है और मैं कोई medicine खा रही हूँ और आपने एक ऐसी मेरे से डिस्कस किया तो मैं आपको बोलूँगी नहीं नहीं ये थायराइड के लक्षण हैं, तो आप भी ये वाली medicine ले सकते हैं। तो क्या ये ऐसा है कि किसी पर्सन के सजेशन पे हम थायराइड की गोली ले सकते हैं या फिर डॉक्टर से कंसर्न करने के बाद ही हम ये medicine लें?
ये ज़्यादा अच्छा होगा कि डॉक्टर से मिल के जो है थायराइड की दवाई के बारे में डिस्कशन करें, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि जो डोज पर्सन ए को चल रही वही डोज पर्सन बी के लिए रिक्वायर्ड होगा। एंड ज़रूरी कई बार ऐसा भी उल्टा भी हो सकता है कि वो थायराइड की बीमारी उसको ना हो और दूसरी थायराइड की बीमारी हो। So always it would be wise कि अप, अपने डॉक्टर से मिले, थायराइड की जांच कराए और उसके साथ जो है इलाज करवाएं।
और डॉक्टर ये है कि डॉक्टर पेशेंट को जो थायराइड से सफ़र कर रहे हैं तो आ, उनको क्या चीज़ खानी चाहिए, मतलब अगर खान पान की बात करते हैं तो क्या चीज़ अपने रूटीन में शामिल करना चाहिए और किन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए जिससे हम सेफ रह सकें और अपना जो थायराइड वाली बीमारी है वो आगे और ज़्यादा ना बढ़े।
एक नॉर्मल हेल्दी डाइट जैसे सबको लेना चाहिए वैसे ही इसमें लेना चाहिए है। आयोडाइज सॉल्ट बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं, जो यूजुअल मात्रा में आयोडाइज सॉल्ट लेना चाहिए। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, कई बार जो है लोग आके पूछते हैं कि ये ये खा सकते हैं, नहीं खा सकते, पर हम जैसे कुछ हरे पत्ता गोभी, फूल गोभी, सोयाबीन, कुछ मेडिटेरेनियन कंट्रीज़ वाले ये इसको काफ़ी अमाउंट में खा लेते हैं, जो है आधा किलो एक किलो दिन भर में खा लेते हैं। उस डोज में जो है ये थायराइड में नुकसान करता है, पर हम भारतीय जितना खाते हैं पचास सौ ग्राम ज़्यादा से ज़्यादा हमारे सब्जी में, तो उस उस डोज में प्रैक्टिकली कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो और वंस एक बार थायराइड डिजीज़ हो गया तो भी जो है उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है ये सबको खाने के लिए। तो प्रैक्टिकली देखेंगे बहुत ज़्यादा उसमें रोक नहीं, पर एक हेल्दी डाइट हमको रखना चाहिए, हमारे संतुलित आहार रखना चाहिए, हमारे खाने में फलों और सब्जियों का सेवन करना चाहिए, थोड़े ड्राई फ्रूट्स खाएं। पर एज सच हम भारतीय जिस तरह का डाइट खाते हैं उसमें बहुत स्पेसिफिकली कुछ परहेज़ नहीं है। कुछ मेडिटेरेनियन कंट्रीज़ वाले जहाँ पे वो पत्ता गोभी, सोयाबीन, फूल गोभी ये सब बहुत ज़्यादा अमाउंट में खाते हैं, उसमें उस डोज में ये प्रॉब्लम करता है। हम जितना खाते हैं उसमें इतना ये प्रॉब्लम नहीं करता।
जी डॉक्टर, आपने तीन तरीके से ये थायराइड के बारे में बताया था। जैसे ग्वाइटर की बात करते हैं तो उनमें भी उसके लिए कोई स्पेसिफिक परहेज़ होता है कि ये नहीं खाना चाहिए? क्योंकि ग्वाइटर जो आपने बताया वो बेसिकली गले में ही प्रॉब्लम होता है, गले में प्रॉब्लम आती है, तो उसके वजह से क्या उसके लिए कुछ और स्पेसिफिक हमें ध्यान देना पड़ता है?
उसमें भी बहुत ज़्यादा स्पेसिफिकली कुछ चीज़ें हमें ये है कि जो आयोडीन डिफिशिएंसी से घेंगा होता था उससे बचने के लिए शुरुआत से ही आयोडाइज सॉल्ट लेना चाहिए, जिससे वो घेंगा ना हो। और जैसे कि पहले में मतलब हम भारतीयों में बहुत ज़्यादा जो हम ये सब चीज़ें नहीं खाते हैं, बहुत ज़्यादा सोयाबीन, फूल गोभी, पत्ता गोभी, इन इन सब चीज़ से बचे। अदरवाइज़ यूजुअल जो हेल्दी डाइट है उसको फॉलो करना चाहिए।
जी, और इस टाइम पे थायराइड के टाइम पे अगर हम लाइफस्टाइल पे बात करते हैं तो किस तरीके का लाइफस्टाइल होना चाहिए कि हम उसको संतुलित रख सकें और उसको बढ़ने से रोक सकें?
जैसे थायराइड में एक्सरसाइज इस तरह से इम्पोर्टेंट है, जब जैसे कई बार थायराइड के लोगों में वज़न ज़्यादा रहता है तो इसलिए एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि थायराइड के मरीज़ों में वज़न के नियंत्रण के लिए जो है एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी होगा। और एक्सरसाइज ना केवल वज़न के लिए ध्यान रखेगा, वो हमारे भविष्य में डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, हार्ट की बीमारी से बचा रहा है। So exercise would be a good strategy. अगर हम अपने थायराइड की बीमारी और हम एक्सरसाइज करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा हमारे लिए।
हाँ डॉक्टर, ये योगासन एंड एक्सरसाइजेस वगैरह तो हर एक बीमारी के लिए बहुत ही अच्छा एक विकल्प है कि अच्छा एक विकल्प कहलाता है, क्योंकि ये है कि एक्सरसाइज के थ्रू हम अपने को फिट और हेल्दी रख सकते हैं। बाकी डॉक्टर, हम चाहेंगे कि आखिर में आप हमारे प्राइम टीवी के व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
जो है थायराइड की बीमारी बहुत अच्छे तरीके से इसका जांच उपलब्ध है और जो है चीज़ें बहुत बदल गई है। आज से 20-25 साल पहले जब कहीं जो है बड़े स्टेट के एक दो कोने में सिर्फ टेस्ट होता था, अब जो है ईज़िली अवेलेबल हो गया है। अगर आप 35 साल के ऊपर है तो अपना थायराइड ज़रूर जांच करें, उसके बाद हर तीन साल पे जांच कराते रहें। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो बर्थ पे ज़रूर जो है थायराइड की जांच करें, क्योंकि यह एक treatable cause of mental retardation है। इसका इलाज बहुत आसानी से है। मेंटल रिटार्डेशन एक बार हो गया तो इसका इलाज करना बहुत मुश्किल होगा। अपने खाने को हेल्दी डाइट लेते रहें, एक्सरसाइज करें, दवाई नियमित रूप से खाएं, अपने डॉक्टर से मिलें और ज़रूरत अनुसार दवाई का डोज का एडजस्टमेंट करें। अगर आप अच्छे से यह सब चीज़ फॉलो करते हैं, आप थायराइड को अपने बहुत अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं और एक अच्छा स्वस्थ हेल्दी हैप्पी लाइफ निर्वाह कर सकते हैं। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। थायराइड जो है कोई चैलेंज नहीं है, कोई बड़ा मुश्किल नहीं है। अगर आप इसमें अच्छे से ध्यान देंगे इन सारे चीज़ को तो एकदम नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं।
जी, thank you so much sir. आज के प्राइम टीवी के शो Health Mantra में हमने थायराइड से रिलेटेड बात की, जिसके लिए आज हमारे साथ में endocrinologist Dr. Arun Pandey हमारे साथ मौजूद थे, जो कि एलईडीटीसी से गोमती नगर से हमारे साथ में बने हुए थे, जिन्होंने आज हमें थायराइड से रिलेटेड काफ़ी अच्छी जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि थायराइड बहुत ज़्यादा क्रिटिकल नहीं है, अगर समय रहते आप उसका ट्रीटमेंट ले लेते हैं तो उसका अच्छे से आप उपचार कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये जानकारी काफ़ी पसंद आई होगी। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नए डॉक्टर के साथ में। तब तक आप देखते रहिए प्राइम टीवी। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।